Hello friends, welcome to my YouTube channel online learning website. दोस्तों जी जी के लूसेंट में साइंस में आपका स्वागत है। हम लोग बात करें बायोलॉजी सेक्शंस की। बायोलॉजी सेक्शन में आज हम लोग बात करेंगे जनन ग्रंथियों के बारे में, या जिन्हें बोलते हैं गोनाड्स। एक अंडाशय या ओवरी, इनमें निम्न हार्मोन का स्राव होता है। पहला आता है एस्ट्रोजन, यह अंडवाहिनी के परिवर्धन को पूर्ण करता है। दूसरा होता है प्रोस्टोजन, या प्रोस्ट एस्ट्रोजन के सहयोग कर स्तन वृद्धि करने में सहायता करता है। तीसरा आता है रिलैक्सिन, गर्भावस्था में यह अंडाशय गर्भावस्था व अपरा में उपस्थित रहता है। यह हार्मोन प्यूबिक सिम्फाइसिस का मुलायम करता है और यह गर्भाशय ग्रीवा ग्रीवा को चौड़ा करता है ताकि बच्चा आसानी से पैदा हो सके। बी वृषण या टेस्टिस, इससे निकलने वाले हार्मोन को टेस्टोस्टेरोन कहते हैं। या पुरुषोचित लैंगिक लक्षणों के परिवर्तन परिवर्धन एवं की एवं ऑन यौन आचरण को प्रेरित करता है। आठवां रिस्पिरेटरी सिस्टम, या जिसको बोलेंगे श्वसन तंत्र। मनुष्य के श्वसन तंत्र का सबसे महत्वपूर्ण अंग फेफड़ा या फुसफुस लंग्स होता है, यहाँ जहाँ पर गैसों का आदान प्रदान होता है, इसलिए इसे फुसफुस श्वसन भी कहते हैं। श्वसन तंत्र के अंतर्गत वे सभी अंग आते हैं जिनसे होकर वायु का आदान प्रदान होता है, जैसे नासा मार्ग, ग्रसनी, लैरिंग्स या स्वर यंत्र या ट्रेकिया या ब्रोंकाई या ब्रोंकियोलिस तथा फेफड़े आदि। नासा मार्ग या नसाल पसाज, इसका मुख्य कार्य सूंघने से संबंधित है। यह श्वसन नाल के द्वार का भी कार्य करता है। इसके भीतर की गुफा म्यूकस कला से स्तरित होती है। यह स्तर लगभग एक बटा दो लीटर म्यूकस प्रतिदिन स्रावित करती है। यह स्तर धूल के कण, जीवाणु या अन्य सूक्ष्म जीव को शरीर के अंदर प्रवेश करने से रोकती है। यह शरीर में प्रवेश करने वाली वायु को नम एवं शरीर के ताप को बराबर बनाती है। ग्रसनी या नासा गुहा के ठीक पीछे स्थित होता है। लैरिंग्स या स्वर यंत्र, श्वसन कार्य मार्ग का वह भाग जो ग्रसनी को ट्रोकिया से जोड़ता है लैरिंग्स या स्वर यंत्र कहलाता है। इसका मुख्य कार्य ध्वनि उत्पादन करना है। लैरिंग्स प्रवेश द्वार पर एक पतला पत्ती समान कपाट होता है जिसे एपिग्लॉटिस कहते हैं। जब कुछ भी निगलना होता है तो इस या ग्लॉटिस द्वार बंद कर देता है, जिससे भोजन श्वास नली में प्रवेश नहीं कर पाता है। नेक्स्ट, ट्रेकिया या वक्ष गुहा में प्रवेश करती है और ट्रेकिया की दोनों प्रमुख शाखाओं को प्राथमिक ब्रोंक्यूल कहते हैं। दायां ब्रोंक्यूल तीन शाखाओं में बंट कर दाई और दाई और के फेफड़े में प्रवेश करती है। बायां ब्रोंक्यूल केवल दो शाखाओं में बंटकर बाएं फेफड़े में प्रवेश करती है।
फेफड़ा वक्ष गुहा में एक जोड़ी जोड़ी फेफड़े होते हैं। इनका रंग लाल होता है। इनकी और इनकी रचना स्पंज के समान होती है। दायां फेफड़ा बाएं फेफड़े के तुलना में बड़ा होता है और प्रत्येक फेफड़ा एक झिल्ली द्वारा घिरा रहता है जिसे प्लूरल मेम्ब्रेन कहते हैं। फेफड़े में रुधिर कोशिकाओं को का जाल बिछा रहता है। यहाँ पर O2 रुधिर में चली जाती है और CO2 बाहर आ जाती है। श्वसन की प्रक्रिया को चार भागों में बांटा जा सकता है। बाह्य श्वसन एक्सटर्नल रेस्पिरेशन, गैसों का परिवहन या ट्रांसपोर्टेशन ऑफ गैसेस, आंतरिक श्वसन या इंटरनल रेस्पिरेशन और कोशिकीय श्वसन सेलुलर रेस्पिरेशन। बाह्य श्वसन यह निम्न दो पदों में विभक्त हो रहा होता है, श्वासोच्छ्वास और गैसों का विनिमय। श्वासोच्छ्वास ब्रीथिंग फेफड़ों में निश्चित दर से वायु भरी व निकाली जाती है, जिसे सांस लेना या श्वासोच्छ्वास कहते हैं। श्वासोच्छ्वास की क्रियाविधि या मैकेनिज्म ऑफ ब्रीथिंग। निश्वासन या इंस्पिरेशन, इस अवस्था में वायु वातावरण से वायु पथ द्वारा फेफड़े में प्रवेश करती है, जिससे वक्ष गुहा का आयतन बढ़ जाता है एवं फेफड़े में एक निम्न दाब का निर्माण हो जाता है, जिससे वायु वातावरण से फेफड़ों में प्रवेश करती है और यह हवा तब तक प्रवेश करती रहती है जब तक कि वायु का दाब शरीर के भीतर एवं बाहर बराबर ना हो जाए। बी एक्सपिरेशन या उच्छ्वास श्वसन, इसमें श्वसन के पश्चात वायु उसी वायु पथ के फेफड़े से बाहर निकलकर वातावरण में पुनः लौट जाती है जिस पथ पर फेफड़े प्रवेश जिसमें वह फेफड़े में प्रवेश करती है। श्वासोच्छ्वास में वायु का संगठन। नाइट्रोजन, ऑक्सीजन और कार्बन डाइऑक्साइड। अंदर ली गई वायु अठहत्तर दशमलव नौ प्रतिशत, इक्कीस दशमलव प्रतिशत ऑक्सीजन और छः दशमलव जीरो तीन प्रतिशत कार्बन डाइऑक्साइड। बाहर निकाली गई वायु अठहत्तर दशमलव जीरो नौ दो प्रतिशत, सत्तर प्रतिशत ऑक्सीजन और चार प्रतिशत कार्बन डाइऑक्साइड। नोट, सांस द्वारा लगभग चार सौ एम एल पानी प्रतिदिन हमारे शरीर से बाहर निकलता है। गैसों का विनिमय या एक्सचेंज ऑफ गैसेस। गैसों का विनिमय फेफड़े के अंदर होता है और यह गैसीय विनिमय खुली अवस्था में या विसरण प्रवणता के आधार पर साधारणतः साधारण विसरण के द्वारा होता है। फेफड़े में ऑक्सीजन तथा कार्बन डाइऑक्साइड गैसों का विनिमय उनके दबा दाबों के अंतर के कारण होता है। इन दोनों गैसों की विसरण की दिशा एक दूसरे के विपरीत होती है। गैसों का परिवहन, गैसों का O2 एवं CO2 फेफड़े से शरीर की कोशिकाओं तक पहुंचाना तथा पुनः फेफड़े तक वापस लाने की क्रिया को गैसों का परिवहन कहते हैं। ऑक्सीजन का परिवहन रुधिर में पाए जाने वाले लाल वर्णक हीमोग्लोबिन के द्वारा होता है।
कार्बन डाइऑक्साइड का परिवहन कोशिकाओं के फे, से फेफड़े तक हीमोग्लोबिन के द्वारा केवल 10 से 20 प्रतिशत तक ही हो पाता है। कार्बन डाइऑक्साइड का परिवहन रक्त परिसंचरण के द्वारा अन्य प्रकार से भी होता है। ए प्लाज्मा में घुलकर। कार्बन डाइऑक्साइड प्लाज्मा में घुलकर कार्बनिक अम्ल बनाती है और यह रूप में सात प्रतिशत कार्बन डाइऑक्साइड का परिवहन होता है। बायोकार्बोनेट्स के रूप में बायोकार्बोनेट्स के रूप में कार्बन डाइऑक्साइड का लगभग सत्तर प्रतिशत भाग परिवहन होता है। यह रुधिर में पोटेशियम एवं सोडियम के साथ मिलकर पोटेशियम का बाइकार्बोनेट एवं सोडियम बाइकार्बोनेट का निर्माण करता है। आंतरिक श्वसन शरीर के अंदर रुधिर एवं ऊतक तत्व के बीच में गैसीय विनिमय होता है, जिसे आंतरिक श्वसन कहते हैं। नोट, फेफड़ों में होने वाले गैसीय विनिमय को बाह्य श्वसन कहते हैं। इससे जब रुधिर कोशिकाओं में पहुंचता है तो ऑक्सीजन विमुक्त होता है एवं खाद्य पदार्थों में ऑक्सीकरण होता है, इससे ऊर्जा विमुक्त होती है। चौथा, कोशिकीय श्वसन। खाद्य पदार्थों के पाचन के फलस्वरूप प्राप्त ग्लूकोज में कोशिका में ऑक्सीजन द्वारा ऑक्सीकरण किया जाता है। इस प्रक्रिया, इस क्रिया को कोशिकीय श्वसन कहते हैं। कोशिकीय श्वसन दो प्रकार के होते हैं, एक होता है एनारोबिक रेस्पिरेशन या एरोबिक रेस्पिरेशन या अनॉक्सी श्वसन। जो श्वसन ऑक्सीजन के अनुपस्थिति में होता है उसे अनॉक्सी श्वसन या एनारोबिक रेस्पिरेशन कहते हैं। इसमें ग्लूकोज बिना ऑक्सीजन के मांसपेशियों या लैक्टिक एसिड और बैक्टीरिया एवं ईस्ट की कोशिकाओं में इथाइल अल्कोहल में विघटित हो जाता है। इसे शर्करा किण्वन या शुगर फर्मेंटेशन भी कहते हैं। इसके अंतर्गत होने वाले संपूर्ण प्रक्रम को ग्लाइकोमिक्स भी कहते हैं। एनारोबिक श्वसन या अनॉक्सी श्वसन के अंत में पायरुविक अम्ल बनता है। अनॉक्सी श्वसन प्रायः जीवों में गहराई पर स्थित ऊतकों में अंकुरित होते हैं, बीजों में एवं फलों में थोड़े समय के लिए होता है, परंतु ईस्ट एवं जीवाणु में यह प्रायः पाए जाते हैं। ऑक्सी श्वसन या एन या एरोबिक रेस्पिरेशन यह ऑक्सीजन की उपस्थिति में होती है। इसमें श्वसनी पदार्थ को पूरा ऑक्सीकरण होता है, जिसके फलस्वरूप कार्बन डाइऑक्साइड एवं हाइड्रोजन बनते हैं तथा काफ़ी मात्रा में ऊर्जा विमुक्त होती है। C six H twelve O six plus C O two plus six O two C six H twelve O six plus six O two gives us six C O two plus six H two plus two three eight two eight three zero kilojoule ऊर्जा। कोशिकीय श्वसन में होने वाली जटिल प्रक्रिया को दो भागों में बांटा गया है। एक है ग्लाइकोलाइसिस। इसके अध्ययन में सर्वप्रथम एम्बडन, मायरहाफ और पार्सन ने किया था, इसलिए इसे ई एम एफ पी पद भी कहते हैं। इसको अनॉक्सी श्वसन या एनारोबिक रेस्पिरेशन या शर्करा किण्वन भी कहा जाता है। इसमें ऑक्सीजन की अनुपस्थिति में ऊर्जा मुक्त होती है। यह अवस्था ऑक्सी एरोबिक या अनॉक्सी दोनों प्रकार के श्वसन पर उपस्थित रहती है। एक ग्लूकोज अणु को ग्लाइकोलाइसिस में विघटन के फलस्वरूप पायरुविक अम्ल के दो अणु बनते हैं।
इस प्रक्रिया को आरंभ करने में दो अणु एटीपी यानी एडेनो ट्राइफॉस्फेट वह होते हैं, किंतु प्रक्रिया के अंत में अणु एटीपी प्राप्त होते हैं। अतः ग्लाइकोलिसिस के फलस्वरूप अणु एटीपी प्राप्त होते हैं, अर्थात सोलह हज़ार कैलोरी ब्रैकेट में दो गुणे आठ हज़ार ऊर्जा प्राप्त होती है। ग्लाइकोलिसिस में ऑक्सीजन की आवश्यकता नहीं होती, अतः यह प्रक्रिया अनॉक्सी श्वसन एवं ऑक्सी श्वसन के एक समान होती है। इसमें हाइड्रोजन के चार परमाणु बनते हैं जो एन ए डी और को two N A D H two में बदलने के काम आता है। क्रेब्स चक्र साइकिल, इसका वर्णन हैंस क्रेब्स ने सन उन्नीस सौ सैंतीस में किया था। इसको साइट्रिक अम्ल चक्र या ट्राई कार्बोक्सिलिक चक्र भी कहा जाता है। यह माइटोकॉन्ड्रिया के अंदर विशेष एंजाइम की उपस्थिति में संपन्न होता है। एडीपी के दो अणु एटीपी के दो अणु बनते हैं। इस चक्र में हाइड्रोजन के दो दो परमाणु पांच बार मुक्त होते हैं। इस पूरे चक्र में दो अणु पायरुविक अम्ल के होते हैं, अतः कुल छः अणु कार्बन डाइऑक्साइड के बनते हैं। हमारे तंत्र में अधिकतम एटीपी अणुओं का निर्माण क्रेब्स चक्र के दौरान होता है। ऊर्जा का उत्पादन या प्रोडक्शन ऑफ एनर्जी। पायरुविक अम्ल के अणु ऑक्सीकरण में एटीपी का अणु पाँच अणु, एनएडीएच के एक अणु व एफ ए डी एच टू का बनता है। एनएडीएच के एक अणु से तीन अणु एटीपी के व F A D H two के एक अणु से एटीपी के दो अणु प्राप्त होते हैं। इस प्रकार पायरुविक अम्ल के अणु से एक प्लस तीन गुणे पाँच प्लस दो गुणे एक बराबर अठारह अणु एटीपी के बनते हैं। ग्लूकोज के एक अणु से दो पायरुविक अम्ल के अणु बनते हैं, जिसमें छत्तीस अणु एटीपी के प्राप्त होते हैं। ग्लाइकोलिसिस के दौरान भी दो एटीपी अणुओं का लाभ होता है, अतः ग्लूकोज के एक अणु को श्वसन से कुल दो प्लस छत्तीस गुणे equal to thirty eight ATP अणु प्राप्त होते हैं। श्वसनी पदार्थ कार्बोहाइड्रेट, वसा एवं प्रोटीन प्रमुख श्वसनी पदार्थ होते हैं। सबसे पहले कार्बोहाइड्रेट का श्वसन होता है, इसके बाद वसा का, और कार्बोहाइड्रेट एवं वसा का भंडार समाप्त होने के बाद ही प्रोटीन का श्वसन होता है। नोट: श्वसन एक अपचयीय क्रिया है जिसमें शरीर के भार में कमी होती है। श्वसन का नियंत्रक मस्तिष्क का मेडुला ऑब्लोंगेटा से प्राप्त से ऑब्लोंगेटा भाग से किया जाता है। पोषक पदार्थ की बात करते हैं। वे पदार्थ जो जीवों में विभिन्न प्रकार के जैविक कार्यों के संचालन एवं संपादन के लिए आवश्यक होते हैं, पोषक पदार्थ कहलाते हैं। उपयोगिता के आधार पर ये पोषक पदार्थ चार प्रकार के होते हैं। ऊर्जा उत्पादक, वे पोषक पदार्थ जो ऊर्जा उत्पादन करते हैं, जैसे वसा एवं कार्बोहाइड्रेट।
उपापचयी नियंत्रक वे पोषक पदार्थ जो शरीर के विभिन्न उपचयी क्रियाओं को नियंत्रित करते हैं, जैसे विटामिन, लवण एवं जल। वृद्धि तथा निर्माण पदार्थ वे पोषक पदार्थ जो शरीर की वृद्धि एवं शरीर की टूट फूट की मरम्मत का कार्य करते हैं, जैसे वैसे प्रोटीन। अनुवांशिक पदार्थ वे पर, वे पोषक पदार्थ जो अनुवांशिक गुणों गुणों को एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी में ले जाते हैं, जैसे न्यूक्लिक अम्ल। मनुष्य के शरीर में विभिन्न कार्यों में निम्नलिखित पोषक पदार्थों की आवश्यकता है: कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन, वसा, विटामिन, जल, न्यूक्लिक अम्ल और खनिज लवण। पहला आता है कार्बोहाइड्रेट। कार्बन, हाइड्रोजन और ऑक्सीजन एक दशमलव दो अनुपात एक के अनुपात से मिलकर बने कार्बनिक पदार्थ कार्बोहाइड्रेट कहलाते हैं। शरीर की ऊर्जा को आवश्यकता की पचास से पचहत्तर प्रतिशत मात्रा की पूर्ति इन्हीं पदार्थों द्वारा की जाती है। एक ग्राम ग्लूकोज के पूर्ण ऑक्सीकरण से चार दशमलव दो कैलोरी ऊर्जा प्राप्त होती है। कार्बोहाइड्रेट तीन प्रकार के होते हैं, मोनोसेकेराइड, डाइसेकेराइड्स और पॉलीसेकेराइड। मोनोसेकेराइड या कार्बोहाइड्रेट का सबसे तरल अवस्था है, जैसे ग्लूकोज, गैलेक्टोज, मैनोज और ट्राइकोज आदि। डाइसेकेराइड समान या विभिन्न मोनोसेकेराइड्स के दो अणुओं के संयोजन से एक ट्राइसेकेराइड्स बनता है, जैसे माल्टोज, सुक्रोज एवं लैक्टोज। ग्लूकोज और फ्रुक्टोज मिलकर सुक्रोज का निर्माण करते हैं, जबकि ग्लूकोज और ग्लूकोज मिलकर माल्टोज का निर्माण करते हैं और ग्लूकोज और गैलेक्टोज मिलकर हमारा लैक्टोज का निर्माण करते हैं। यानी हमें ध्यान रखना है कि ग्लूकोज और ग्लूकोज मिलकर माल्टोज का निर्माण करेंगे, जबकि ग्लूकोज और फ्रैक्टोज मिलकर सुक्रोज का निर्माण करेंगे और ग्लूकोज और गैलेक्टोज मिलकर लैक्टोज का निर्माण करते हैं। कार्बोहाइड्रेट के प्रमुख कार्य के बारे में बात करते हैं तो ऑक्सीकरण द्वारा शरीर की ऊर्जा की आवश्यकता को पूरा करना, शरीर में भोजन संचय की तरह कार्य करना, विटामिन सी का निर्माण करना और न्यूक्लिक अम्लों का निर्माण करना, जंतुओं के बाह्य कंकाल का निर्माण करना। कार्बोहाइड्रेट के प्रमुख स्रोत जो हैं वो गेहूं, चावल, मक्का, बाजरा, आलू, शकरकंद, शलजम। प्रोटीन की बात करते हैं तो प्रोटीन शब्द सर्वप्रथम प्रयोग में जे बॉर्जिलिस ने किया था और यह एक जटिल कार्बनिक यौगिक है जो 20 अमीनो अम्ल से मिलकर बने होते हैं। मानव शरीर का लगभग पंद्रह प्रतिशत भाग प्रोटीन से बना निर्मित होता है। सभी प्रोटीन में नाइट्रोजन पाया जाता है। ऊर्जा उत्पादन एवं शरीर की मरम्मत दोनों कार्यों में प्रोटीन के उत्तरदायी होता है। मनुष्य के शरीर में 20 प्रकार के प्रोटीन की आवश्यकता होती है, जिनमें से 10 का संश्लेषण उसके शरीर स्वयं करता है तथा शेष 10 भोजन के द्वारा प्राप्त होते हैं। सोयाबीन और मूंगफली में प्रचुर मात्रा में प्रोटीन मिलता है। एक कार्यशील महिला को प्रतिदिन 45 ग्राम प्रोटीन लेना चाहिए।
प्रोटीन के प्रकार। सरल प्रोटीन, वे प्रोटीन जो केवल अमीनो अम्ल के बने होते हैं सरल प्रोटीन कहलाते हैं। उदाहरणतः एल्बुमिनस और ग्लोब्यूलिन्स, हिस्टोन इत्यादि। संयुग्मी प्रोटीन, वे प्रोटीन जिनके अणुओं के साथ समूह भी जुड़े रहते हैं संयुग्मी प्रोटीन कहलाते हैं। उदाहरण के लिए क्रोमोप्रोटीन, ग्लाइकोप्रोटीन आदि। व्युत्पन्न प्रोटीन, वे प्रोटीन जो प्राकृतिक प्रोटीन के जलीय अपघटन से बनते हैं व्युत्पन्न प्रोटीन कहलाते हैं। उदाहरण के लिए प्रोटीन्स और पेप्टोन पेप्टाइड। प्रोटीन के महत्वपूर्ण कार्य जो हैं, ये कोशिकाएं जीवद्रव्य एवं ऊतकों के निर्माण में भाग लेते हैं, शारीरिक वृद्धि के लिए आवश्यक होते हैं और इनमें कमी में शारीरिक विकास रुक जाता है। बच्चों में प्रोटीन की कमी में क्वाशियोरकर एवं मरमस नामक रोग हो जाते हैं। आवश्यकता पड़ने पर शरीर को ऊर्जा देते हैं। ये जैव उत्प्रेरक एवं जैविक नियंत्रण के रूप में कार्य करते हैं, अनुवांशिक लक्षणों के विकास को नियंत्रण करते हैं। ये संवहन में भी सहायक होते हैं। क्वाशियोरकर इस रोग में बच्चों का हाथ पाँव दुबला पतला हो जाता है और पेट बाहर की ओर निकल जाता है। मारास्मस इस रोग में बच्चों की मांसपेशियां ढीली हो जाती हैं। थर्ड, वसा या फैट। वसा ग्लिसरॉल एवं वसीय अम्ल का एक एक्टर एस्टर होता है एस्टर होता है। वसा ग्लिसरॉल एवं वसीय अम्ल का एक एस्टर होता है। इसमें कार्बन, हाइड्रोजन एवं ऑक्सीजन विभिन्न मात्राओं में उपस्थित रहते हैं। वसा सामान्यतः 20 डिग्री सेल्सियस ताप पर ठोस अवस्था में होते हैं, परंतु यदि वे इस ताप पर द्रव अवस्था में हो तो उसे तेल कहते हैं। वसा अम्ल दो प्रकार के होते हैं, संतृप्त या और तथा असंतृप्त। असंतृप्त वसा अम्ल मछली के तेल एवं वनस्पति तेलों से मिलते हैं। केवल नारियल का तेल तथा ताड़ का तेल संतृप्त तेल का उदाहरण है। एक ग्राम वसा में नौ दशमलव तीन किलो कैलोरी ऊर्जा उत्पन्न होती है। सामान्यतः एक वयस्क व्यक्ति को 20 से 30 प्रतिशत ऊर्जा प्राप्त ऊर्जा वसा से प्राप्त होनी चाहिए। शरीर में इनका संश्लेषण माइटोकॉन्ड्रिया में होता है। वसा का मुख्य कार्य, यह शरीर को ऊर्जा प्रदान करता है। यह त्वचा के नीचे जमा होकर शरीर के ताप को बाहर नहीं निकालने देती। यह खाद्य पदार्थों में स्वाद प्रदान करती है और आहार को रुचिकर बनाती है। यह शरीर के विभिन्न अंगों को चोटों से भी बचाती है। वसा की कमी से त्वचा रूखी हो जाती है, वजन की कमी आती है एवं शरीर का विकास रुक जाता है। वसा की अधिकता से शरीर स्थूल हो जाता है, हृदय की बीमारी होती है और रक्तचाप बढ़ जाते हैं। विटामिन विटामिन का आविष्कार विटामिन का आविष्कार फंक ने 1911 में किया था। यह एक प्रकार का कार्बनिक यौगिक है। इनके दो कैलोरी नहीं, इनमें कोई कैलोरी नहीं प्राप्त होती है, परंतु यह शरीर के उपापचय या मेटाबॉलिज्म में रासायनिक प्रतिक्रियाओं के नियम के लिए अत्यंत आवश्यक है। इसे रक्षात्मक पदार्थ भी कहा जाता है।
घुलनशीलता के आधार पर विटामिन दो प्रकार के होते हैं, जल में घुलनशील विटामिन, विटामिन बी एवं विटामिन सी। वसा एवं कार्बनिक घोलकों के घुलनशील विटामिन ए, विटामिन डी और विटामिन ई एवं विटामिन के। विटामिन ए नेत्र, त्वचा, हड्डी एवं हमारे शरीर की प्रतिरक्षा प्रणाली को मजबूती प्रदान करता है। विटामिन बी वन टू में कोबाल्ट पाया जाता है और विटामिन के संश्लेषण हमारे शरीर की कोशिकाओं द्वारा नहीं हो सकता एवं इसकी पूर्ति विटामिन युक्त भोजन से होती है। तथापि विटामिन डी और के को संश्लेषण हमारे शरीर में ही होता है। विटामिन डी का संश्लेषण सूर्य के प्रकाश में उपस्थित पराबैंगनी किरणों द्वारा त्वचा के कोलेस्ट्रॉल या एर्गोस्टेरॉल द्वारा होता है। विटामिन के जीवाणुओं द्वारा हमारे क्लोन क्लोन में संश्लेषित होता है तथा वहाँ के उसका अवशोषण भी होता है। अब हम लोग बात करेंगे बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट के बारे में, जो कि एग्जाम में खासकर पूछे जाते हैं कि विटामिन की कमी होने से वाला रोग एवं उसके स्रोत। काफ़ी इंपॉर्टेंट होता है एग्जाम के प्रोस्पेक्टिव से। तो हम लोग एक एक करके बात करेंगे। सबसे पहले बात करेंगे विटामिन ए की, जिसका रासायनिक नाम है रेटिनॉल और कमी होने वाले रोग का नाम है रतौंधी, संक्रमणों का खतरा और जेरोथेलमिया। और और स्रोत हैं विटामिन ए में मिलेगा दूध में, अंडा में, पनीर में, हरी साग में, सब्जी में, मछली युक्त तेल में। विटामिन बी वन की बात करते हैं तो इसका रासायनिक नाम है थायमिन और इसका कमी होने वाला रोग है बेरी बेरी। और मूंगफली, तिल, सूखा मिर्च, बिन धुली बिना धुली दाल, यकृत, अंडा एवं सब्जियों में मिलता है। विटामिन बी टू, इसका रासायनिक नाम है राइबोफ्लेविन। त्वचा का कटना, फांकों का लाल होना और जीवा का फटना, ये मिलता है हमें विटामिन बी टू। खमीर, कलेजी, मांस, हरी सब्जियां, दूध। विटामिन बी थ्री निकोनाइटिमेंट या निऑक्सिन, यह इसकी कमी से होता है पेलेग्रा या त्वचा दांत या फोर डी सिंड्रोम। मांस, मूंगफली, दालू, टमाटर, पत्ती का फली सब्जियां। विटामिन बी फाइव पैंथेटिक अम्ल, बाल सफ़ेद होना, मंद वृद्धि होना, मांस, दूध, मूंगफली, गन्ना, मटर, टमाटर। विटामिन बी सिक्स पायरिडॉक्सिन, एनीमिया या त्वचा रोग, यकृत, मांस, अनाज। विटामिन बी सेवन बायोटीन, लकवा, शरीर में दर्द, बालों का गिरना, मांस, अंडा, यकृत, दूध। विटामिन बी इलेवन फॉलिक अम्ल, एनीमिया, पौष्टिक रोग, दाल, यकृत, सब्जियां, अंडा, सेम। विटामिन बी ट्वेल्व साइनोकोबालामिन, एनीमिया और पांडुरोग, मांस, कलेजी, दूध। Vitamin C ascorbic acid, scurvy, मसूड़े का फूलना, नींबू, संतरा, नारंगी, टमाटर, खट्टे पदार्थ, मिर्च, अंकुरित अनाज। विटामिन डी कैल्सिफेरॉल, रैकेट्स बच्चों में, ऑस्टियोमलेशिया वयस्क में और मछली, यकृत, तेल, दूध, अंडे। विटामिन ई टोकोफेरॉल, जनन शक्ति का कम होना, पत्ती वाली सब्जियां, दूध, मक्खन, अंकुरित गेहूं, वनस्पति तेल। और विटामिन के फिलोक्विनोन, रक्त का थक्का न बनना, टमाटर, हरी सब्जियां आंतों में में भी उत्पन्न होती है।
नोट, पानी में आर्सेनिक विष के कारण कैरोटिटिस नामक बीमारी होती है। अब हम लोग बात करेंगे जल की। मनुष्य इसे पीकर, मनुष्य वाटर, मनुष्य इसे पीकर प्राप्त करता है। जल हमारे शरीर का प्रमुख अवयव है। शरीर का भार पैंसठ से पचहत्तर प्रतिशत भाग जल का ही है। जल के प्रमुख कार्य, जल हमारे शरीर में ताप को संवेदन, पसीना तथा वाष्पन द्वारा नियंत्रित करता है। शरीर के अपशिष्ट पदार्थों को उत्सर्जन का महत्वपूर्ण माध्यम है। शरीर में होने वाली अधिकतर जैव रासायनिक अभिक्रियाओं जलीय माध्यम से उत्पन्न संपन्न होती है। न्यूक्लिक अम्ल या न्यूक्लिक एसिड यह कार्बन, हाइड्रोजन, नाइट्रोजन, ऑक्सीजन एवं फास्फोरस से बने न्यूक्लियोटाइड के बहुलक हैं जो अल्प मात्रा में भी हमारी कोशिकाओं में डीएनए व आरएनए के रूप में पाए जाते हैं। इनका प्रमुख कार्य है अनुवांशिक गुणों की एक पीढ़ी में दूसरी पीढ़ी में पहुंचना, एंजाइम्स के निर्माण एवं प्रोटीन संश्लेषण को नियंत्रण करना। ये क्रोमेटिन जाल का निर्माण करते हैं। खनिज लवण, मनुष्य खनिज भूमि से प्राप्त ना करके भोजन के रूप में ग्रहण करता है। यह शरीर के उपचयी क्रियाओं को नियंत्रित करता है। गर्भवती स्त्रियों में प्रायः कैल्शियम और आयरन की कमी हो जाती है। हमारे शरीर में लगभग पंद्रह से अधिक खनिज लवण अलग अलग रूपों में पाए जाते हैं। यह शरीर का कुल वजन का चार से पाँच प्रतिशत होते हैं। महत्वपूर्ण खनिज पदार्थ तथा उनके प्रकार। खनिज सोडियम क्लोराइड के रूप में दो दशमलव दो से पाँच ग्राम। मुख्य स्रोत साधारण नमक, मछली, मांस, अंडे, दूध। प्रकार या समानता कोशिका द्रव में धनायन के रूप में होता है और तथा निम्न कार्यों में संबद्ध पेशियों का संकुचन, तंत्रिका तंतु में तंत्रिका आवेग का संचरण, शरीर में धनात्मक विद्युत अपघटीय संतुलन बनाए रखना। पोटेशियम एक ग्राम दैनिक मात्रा, मुख्य स्रोत है इसका लगभग सभी खाद्य पदार्थों में। प्रकार समानता कोशिका द्रव में धनायन के रूप में पाया जाता है और यह अभिक्रियाओं के लिए आवश्यक होता है। कोशिकाओं में होने वाले अनेक अनेक रासायनिक अभिक्रियाएं। पेशी संकुचन, तंत्रिका आवेग का संकरण संचरण, शरीर में विद्युत अपघट्य संतुलन बनाए रखना। कैल्शियम लगभग एक दशमलव दो ग्राम, दूध, पनीर, अंडे, चना, हरी सब्जियां, साबुत अन्न, रागी, मछली। यह विटामिन के साथ हड्डियां तथा दांतों का दृढ़ता प्रदान करता है और रुधिर के संपादन की भूमिका, पेशीय संकुचन प्रक्रिया में संबंध। फास्फोरस एक दशमलव दो ग्राम, दूध, पनीर, हरी पत्तेदार सब्जियां, बाजरा, रागी, गिरी, जई आटा, कलेजी तथा गुर्दे। कैल्शियम में संबंध होकर दांतों की हड्डियों तथा को दृढ़ता प्रदान करना और शरीर के तरल पदार्थों से संरचनात्मक संतुलन बनाए रखने में सहायक है। लोह पच्चीस एम जी बालक और पैंतीस एम जी बालिका। कलेजी, गुर्दे, अंडे का पीतक, चौकरा युक्त आटे की रोटी, बाजरा, रागी, सेब, केला, पालक एवं अन्य हरी सब्जियां तथा गुड़।
लोहा लाल रुधिर कणिकाओं में हीमोग्लोबिन के बनने के लिए आवश्यक है या ऊतक ऑक्सीजन ऑक्सीकरण के लिए आवश्यक है। आयोडीन 20 एम जी मछली, समुद्री खरपतवार, हरी पत्तेदार सब्जियां, आयोडीन नमक या थायराइड ग्रंथि द्वारा स्रावित थायरॉक्सिन हार्मोन के संश्लेषण के लिए आवश्यक है। गलकंड से बचने के लिए मैग्नीशियम अल्प सब्जियां, पेशी तंत्र एवं तंत्रिका तंत्र की क्रिया, कैंसर से बचाव के लिए। जस्ता अल्प यकृत एवं मछलियां इंसुलिन कारकों के लिए। तांबा अल्प अतलेप मांस, मछली, यकृत एवं अनाज हीमोग्लोबिन तथा अस्थियों के निर्माण एवं इलेक्ट्रॉनिक इलेक्ट्रॉन संवाहक के लिए। और कोबाल्ट अल्प मांस, मछली एवं जल आरबीसी तथा विटामिन बी ट्वेल्व के संश्लेषण हेतु। दोस्तों वीडियो आपको अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक और सब्सक्राइब करिएगा। साथ ही साथ डिस्क्रिप्शन बॉक्स में बुक्स के लिंक से वहाँ से बुक्स परचेज कर सकते हैं और मेरा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर सकते हैं। Thanks for watching and sharing.